Good morning everyone, welcome back to my channel khusinil singh. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे। आज मैं आप लोग को बताती हूँ बत्तीस बार क्या है एंड इससे weight lose कैसे होता है। वैसे मैं लग रही हूँ क्या पतली? मेरे को तो नहीं लग रहा है, थोड़ा बहुत हुआ भी है। वैसे मेरे को ना weight lose नहीं करना है, बट मैं थोड़ा सा ना मोटी लगती हूँ। साड़ी वगैरह में ठीक लगती हूँ, जब सूट कुर्ती पहनती हूँ ना तो थोड़ा सा मोटी लगती हूँ, इसलिए मैं बत्तीस बार कर रही हूँ। बट बत्तीस बार से ना इतना फ़ायदा हुआ कि मैं एकदम परफेक्ट अब सूट कुर्ती कुछ भी पहनती हूँ ना, मस्त एकदम अच्छा लगता है मेरे को। और अगर आप लोग भी अपना weight lose करना चाहते हैं तो बत्तीस बार को अपनाइए और weight lose कीजिए एंड फिट रहिए। ऐसा नहीं है ना कि बत्तीस बार मतलब खाने से या फिर बत्तीस बार चबाने से weight lose होता है। इसके साथ ना हमें बहुत कुछ का ध्यान में रखना है, खाना पीना या मॉर्निंग में एक्सरसाइज वगैरह करना होता है, ग्रीन टी सारा चीज़ का अगर आप सेवन कीजिएगा ना, वन वीक में ही आप लोग को फ़ायदा नज़र आएगा कि कितना weight lose हुआ है और मतलब शरीर भी स्वस्थ रहता है। और मैं वीडियो देखी थी ना वो SavikarBhardwaj sir ji का, तो वो बता रहे थे कि मतलब बत्तीस बार चबाना, रोटी हो या फिर चावल हो, तो इतना तो नहीं हो पाता है ना। करती हूँ बट ज़्यादा नहीं, कभी-कभी जब याद रहता है ना उस टाइम करती हूँ। बट खान पीना, खाना पीना में ध्यान देना और ज़्यादा ऑयल या फिर मसाला ये सब ना कम यूज करना, ये सब तो हानि करता है हमारे मतलब शरीर के लिए, बट weight lose में भी ना बहुत फ़ायदा होता है। और नींबू का ना ज़्यादा सेवन करना है, जैसे आप दाल भी खा रहे हैं तो उसमें नींबू ऐड कीजिए, फिर पानी भी पी रहे हैं तो उसमें दो बूंद नींबू डाल दीजिए, मतलब ज़्यादा ना नींबू का इसमें सेवन करना है, तभी हमारा weight lose कम होगा, weight lose होगा। और फिर एक्सरसाइज मॉर्निंग में करना है और पानी ना जितना हो सके उतना पीना है। और पानी तो मैं पीती हूँ, जब से मेरे मतलब फेस में ना पिंपल्स वगैरह था तो मैं एक बार दिखा, दिखाई थी डॉक्टर से, तो वो बोले थे कि आप पानी बहुत ज़्यादा पिया कीजिए। तब से तो मतलब बहुत पहले से फोर या फाइव ईयर से ना पानी तो मैं खैर बहुत ही पीती हूँ, मतलब बिना प्यास का भी मैं ना हमेशा पीते रहती हूँ, रखी रहती हूँ रूम में या फिर किचन में पीते रहती हूँ पानी। पानी तो पीती थी और एक्सरसाइज वगैरह मैं नहीं करती थी, <laughs> क्या झूठ नहीं बोल रही हूँ, सही में नहीं करती थी। बट अभी ना कुछ दिन से एक्सरसाइज कर रही हूँ और खाना पीना ज़्यादा तेल मसाला कुछ नहीं, तो मस्त। <laughs> आप लोग भी अपनाइए बत्तीस बार को और अपना शरीर को फिट बनाइए। अगर मोटी हैं, अगर पेट निकला हुआ है <laughs> तो फिर बत्तीस बार को अपनाइए और फिट रहिए। और बहुत मस्त मस्त अच्छे अच्छे कपड़े मतलब पहन सकते हैं, कुर्ती या जो भी हो मन से। बत्तीस बार में ना ग्रीन टी ज़रूर ऐड करना है। ग्रीन टी भी ना हमें दिन में दो बार हमें उसका सेवन करना है ग्रीन टी का। उसमें तो कुछ मेहनत नहीं है ना, बस उसको खौलाना है पानी में और पीना है। और उसमें चीनी वगैरह कुछ ऐड नहीं करना है ना, चीनी ऐड करने से फिर वो weight lose में काम नहीं करेगा। उसको सिंपल गर्म पानी में खौला के फिर पीना है ग्रीन टी को। और मैं किचन में जा रही हूँ, अभी कुछ लेकर आए हैं, मैं आप लोग को दिखाती हूँ मेरा फेवरेट चीज़ जिसका अभी सीजन है, गर्मी के मौसम में क्या मिलता है आप लोग <laughs> सोचिए, वो फलों का राजा आम <laughs> मैं दिखा रही हूँ।
किचन में आ गई एंड मैं दिखाती हूँ आप लोग को फलों का राजा आम। <laughs> मैंगो मेरे को बहुत पसंद है। और इस बार ना मतलब गर्मी में जब मतलब इस सीज़न में अभी फ़र्स्ट टाइम आज अभी लेकर आए हैं। <laughs> और मैं मैंगो देख के सच में बहुत खुश हो जाती हूँ। कच्चा हो या फिर पक्का मैंगो, कच्चा अभी लेके आते हैं ना तो चटनी बनाती हूँ और पक्का तो मेरा फेवरेट है। मैंगो किनका फेवरेट है प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। एंड मैं ना कभी आप लोग को मैंगो शेक भी बना के दिखाऊँगी, वो भी बहुत अच्छा लगता है। यमी यमी। <laughs>
आज मैं डिनर में बना रही हूँ दाल पूड़ी, बहुत टेस्टी लगता है खाने में। ये चना दाल है ना, इसको मैं बॉयल करके और अच्छे से पीस ली हूँ। उसके बाद ना इसको हल्का हल्का फ्राई करना है मसाला के साथ एंड आटा भी लगा ली हूँ। आज मन किया दाल पूड़ी खाने का, वैसे तो बहुत दिन से ना मैं बनाई नहीं थी, हमेशा सादा रोटी ना मन वो हो जाता है खा खा के एक ही चीज़। तो फिर हविस में पूछी तो वो बोले कि ठीक है बना लीजिए, बेबी को भी पसंद है। तो फिर मैं आज डिनर में दाल पूड़ी बना रही हूँ। वैसे मेरे को बहुत अच्छा लगता है ये सब बनाना खाना, और ना मैं थोड़ा सा भी ना आलसपन नहीं करती हूँ बनाने में या फिर खाने में। होता है ना कि मन किया नहीं बनाए, ऐसा नहीं है। अगर मेरे को जो मन किया खाने का तो मैं तुरंत बना लेती हूँ, या हवी बोलते हैं ना कि ये चीज़ बनाइए तो मैं तुरंत बना देती हूँ, क्योंकि हमारा शरीर ही है ना, हम लोग अच्छे अच्छे खाएँगे अच्छे तब ना स्वस्थ रहेंगे। इसीलिए खाने में कभी आलस नहीं करना चाहिए। हमेशा शरीर को स्वस्थ रखना है तो अच्छे अच्छे चीज़ खाइए और अच्छे अच्छी चीज़ बनाइए खुद से। खुद से बनाया हुआ बहुत टेस्टी लगता है। दाल पूड़ी को ना धीमे आंच में बनाना होता है, तेज़ आंच में हम बनाएंगे ना तो वो जल जाता है ऊपर से और अच्छे से पकता नहीं है ना, तो इसीलिए इसे कम आंच करके मैं आराम से बना रही थी, भर भर के, बेल के, बेलन से। बहुत यम्मी लगता है। इसके साथ में ना मीठा चटनी टमाटर का बनाऊंगी चटनी और दाल पूड़ी बहुत अच्छा लगता है खाने में। खट्टा चटनी ना नहीं ठीक लगता है, बट उसमें मीठा वाला होता है ना, चीनी डाल के टमाटर का, वो बहुत टेस्टी लगता है इसके साथ में, इसीलिए मीठा चटनी ही बनाऊंगी। छोटा सा वीडियो है फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो पे बने रहिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड मैं चटनी बनाने के लिए भी चढ़ाई थी, इंडक्शन में लाइट था तो फिर चटनी भी बन रहा है, रोटी भी बन रहा है। फटाफट मेरा डिनर बन के अभी रेडी हो जाएगा। मैं किचन में रोटी बना रही थी, देन हवी रूम पे थे और जब वो किचन में आए ना तो उनको पता नहीं था कि मैं फ़ोन का कैमरा ऑन रखी हूँ और किचन में काम कर रही हूँ। आप लोग को आगे वीडियो में देखने को मिलेगा कैसे वो अचानक से आए और कैमरा देख के ना साइड हो गए, उनको पता भी नहीं था। फिर वो देखे फ़ोन में रिकॉर्ड हो रहा है तो फिर जल्दी से साइड हो गए, <laughs> उनको पता ही नहीं था, ऑन कैमरा में आ गए थे। तो फिर मेरे को ना बाद में बोल रहे थे कैमरा ऑन करके आप खाना बनाते रहती हैं, मैं अचानक से आ गया। तो मैं बोली क्या हुआ आ गए तो कोई बात नहीं, अच्छा है ना आप आ गए, आपको देख लिए सब कोई। वैसे तो आप वीडियो पे आना नहीं चाहते, अचानक से आ गए तो अच्छी बात है ना। और देखिए अभी अचानक से आए, उनको पता नहीं था, ऐसे ही मेरे से बात कर रहे थे ना। जब वो देखेंगे अभी फ़ोन पे तब उनको लगेगा हाँ रिकॉर्ड हो रहा है, कुछ मेरे को बता रहे थे। <laughs> अब देखे वो पता है फिर साइड हो गए।
फिर मैं ना हंस रही थी कि हाँ मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ बोल के। <laughs> अब जल्दी से डिनर रेडी करते हैं, उसके बाद फिर खाने के लिए बहुत तेज़ की मेरे को भी भूख लगी है क्योंकि ना काफ़ी लेट हो गया। वैसे मैं कुछ सोची नहीं थी बनाने का तो ये बनाने में ना थोड़ा टाइम लग जाता है। सादा रोटी बनाते हैं तो जल्दी से बन जाता है तो बट इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है तो फिर वही भूख भी लगी थी। एंड अभी भी बार बार किचन में आ रहे थे, बोल रहे थे कि बना या नहीं, मैं बोली रुक जाइए थोड़ा देर वेट कीजिए, बस चटनी बन रहा है। और वैसे तो मेरा पूड़ी बन गया था, बस एक तो बन, बनाना था, फिर बाकी बन गया। और बस चटनी बनाऊँगी, उसके बाद फिर डिनर बन के रेडी है। मैं सोच रही हूँ ना कि डेली वीडियो आप लोग के साथ शेयर करूँ, बस ऐसे ही छोटा छोटा सा ब्लॉग, क्योंकि लॉन्ग वीडियो तो नहीं हो पाता है ना, क्योंकि पर डे समझ में नहीं आता है क्या रिकॉर्ड करें। तो मैं ना छोटा छोटा ब्लॉग आप लोग के साथ शेयर करूँगी। प्लीज़ फ्रेंड आप लोग अपना सपोर्ट एंड प्यार बनाए रखिएगा। लॉन्ग वीडियो नहीं रहता है ना मेरे वीडियो पे आइएगा तो प्लीज़ छोटा सा वीडियो रहता है, फुल वॉच कीजिएगा। <laughs> देन अभी फिर से आ रहे थे, फिर देखे कैमरा ऑन था, फिर वो साइड में चले गए। <laughs> उनको ना फ़ोन में आना पसंद नहीं है कैमरा में, सच में। मैं ना अगर वो पसंद करते ना मतलब वीडियो वगैरह तो मैं हमेशा उनके साथ शूट करती, बट वो नहीं। रील्स वगैरह कभी बना लेते हैं शॉर्ट, बट ब्लॉग में ना आना नहीं चाहते हैं, उनको बोलना या फिर ब्लॉग में आना पसंद नहीं है। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you so much. And मेरा ब्लॉग ना डेली इवनिंग में आएगा चार बजे के लगभग। प्लीज़ आप लोग अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा एंड मेरे वीडियो को फुल से फुल वॉच कीजिएगा। प्लीज़ प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, लाइक कमेंट शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो पर। Bye bye.